हेलो फ्रेंड वेलकम टो टेक्निकल जी एसम भाई वो फ्रेंड्स आज है उला उबर का तो आपको पता है पिछली बार तीन दिन का विकेंड था तीन दिन की छुट्टिया लोगों ने एंज़ाय किया पिछले वीक में और इस हबते भी तीन दिन का विकेंड है तो आज में निकला था गुरुवार की रात तो जैसा की पता है आज फ्राइडे 14 एप्रेल है तो भीम राव साहब की जहनती बाबा साहब आम बेक्टर की जहनती पर आज तो छुट्टी होने वाली है सेटल दे छुट्टी होने वाली और संडे भी छुट्टी होने फिर से तीन दिन का विकेंड आगे है लोगों का मजा है छुट्टिया एंजॉय कर रहे है तो आज रात में मैं सबा 11 बचे ही बुकिंग मिल गए थी जो जाम था भाई बेस्टन लाइन पूरा कंजेस्टेड हो गया एक घंटा एकत्तीस मिनट लग गया मुझे पहली बुकिंग करने में 341 रुपया मिला है मुझे 30 किलिमिटर का इसने कंजेस्टेड में यार मजा दिया या इस पहले तो कोई बात नहीं तो उसके बाद वहां पे जब मैंने पैसेंजर को कांदीवली ड्रॉप किया तो चेंबुर से मुझे छड़नेगर से बुकिंग लगी थी कांदीवली ड्रॉप करने के बाद तो आज ऐसा हुआ कि मुझे एक बुकिंग लग गई थी नरिमन पॉइंट का गिरगाओं के आसपास का एक बुकिंग लग गया था तो पैसेंजर को ड्रॉप कर दिया 491 रुप एक बुकिंग लग गया था तो मैं बोला रहे वाह चलो रुकना नहीं पड़ा जस्ट बुकिंग लग गया ताज महल पैलेस से लगा था होटल के पास से बुकिंग लिया था मैंने और जो 57 किलेमिटर था और मिला है 640 रुपे टोल के साथ 600 रुपे फेर मिला है एक गंटा टोल भी मिले 640 रुपे मुझे मिले उसके बाद मैं पहुच गया डोमबी वली मैं आराम से सो गया भाई देड़ घंटा सोया टूटल देड़ घंटे का अलाम लगा हुआ था मैंने देड़ घंटा 6 बज़े का अलाम था 6 बज़े जब मैं उठा तो मुझे एक बुकिंग बचती है छे पंदरा का पीक अप था मुव अगयरा दोया फ्रेस हुआ पैसेंजर को पिक किया मैंने और जो बुकिंग है इससे मैं वहीं पर हूं मड मड में यहां पे एक होटेल है होटेल का नाम क्या है रिट्रेट होटल रिट्रीट होटल है फाइव इस्टार होटल है वहाँ पे पैसेंजर को ड्रॉप कर दिया तो 65 किलमेटर ता वहां से पवाई होके आया हूं घुडबंदर रोड जामता आ जया है तो 65 किलमेंटर का जो मुझे फेर जो मुझे फेर मिला है 861 रुपया मिला है और प्लस 40 रुपय टोल भी मिले भाई 901 रुपया मिला है मुझे जबरदस्ट मिला है फेर तो ये 901 रुपय के साथ जो आज की मेरी एर्निंग रही है ओला में 1541 का हो गया है और उबर में कितना हुआ था पांच तीन आठ तो आठ सो यहां पे 15 रुपय का काम हो गया है और मैं मध में हूँ तो यहां पर बुकिंग मिलेगा नहीं आपको पता तो निकलता हूं सिदा यहां से पांचे किलिमेटर जैसे मलाट के नजडिक पहुचेंगे मिट चोक के पहले ही आसपास मुझे बुकि है मलाट के पहले तो वहां से मुझे बुकिंग 100 परसन लगी जाता है और रात हो दिनों कभी भी बुकिंग लग जाता है मध से थोड़ा दूर लेकिन 5-6 किलिमेटर यहां से चलना पड़ता है और पीछे गाउं में जाएंगे तो वहां से फिर 10 किलिमेटर खाली जाना और ह से निकलते हैं थो ठीक सुन होल एप माली का रोग यहां से निंखलते मह वग तो ठीक हो गया तुमार भाई का था टुपनू ऑल मुछ इस्व का और सब्स्राइब का बटन भी दबादो आज फेर कापी अच्छा दिया होला से आज दिल खुश हुआ क्योंकि ये प्री बुकिंग था प्री बुकिंग गया जो होता है उसमें फेर ज्यादा ही रहता है हमेशा ये याद रखो तो पैसिंजर ने रात में बुक करके रख दिय सब 6 बजे का और मुझे ये मिल गया भाई एकजट मेरी पुल्ड लोकेशन पर ही था एक किलमेंटर के आसपास और गाइस मेरा जो मैंने बताया था कि मैंने सुनार बाड़ा में फ्लेट लिया है तो मेरा फ्लेट रेटी हो गया हैंड अबर हो गया आज है उसको नारेल हो अब लिए फ्लेट रेडियो हो गया मुझे मिल गया और कंप्लीट हो गया अलमॉस्ट सबकुछ बस लिफ्ट का काम बाकी है और भी हो जाएगा कुछ दिन में लिफ्ट लग जाएगा और उसे अभी रेंट पर देने वाला हुमें तो वहां पर एफ्ट नहीं होने वाला तो उचली फ्रेंट्स निकलते हैं जो भी डीटेल लेगा आपको बता देंगे और खासकर राज एक और अभी यार सी एंजी का तो मज़ा आई रहा है तास रुपया सस्ता हो गया है सी एंजी में दिल गाडन गाडन हो जाता है सी एंजी फिल करते हैं सस्ते में से अपी प्रेंट्स निकलते हैं जो भी कहानी है और सस्ता तो सस्ता हो जाए और मज़ा जब में चला ना श्टार्ट किया था करीब एक साल पहले तो कुछ ऐस इस एक जी था तो सत तर कै आश्पास निकलता है मुंबई उसके प्राइस में कमी कि गई यह प्रभादेटी का booking लग गया ग・ज फटाक सब्सक्राइब तो जो बंबेय हाई से जो गैस निकलता है व tries पर रित कम किया गया रूल लॉल है की रिट को अग्जस करने का हर महनीर रेट को एक्जसक्राइब तो नया रूल जो आया है गयस के रिट का कुछे क्रूड ओयल के उपर ही क्रूड ओयल का 10% के हिसाब से इसका रिट रहेगा साड़े च्छे के आसपास कुछ ऐसा कुछ रहता है तो उतना डिटेल मुझे भाई इतना अर्थसास्त्री तो हून नहीं मैं यह जो की अकरी में अगर होता तो प्रोला कियो घ्रेविम क्यों करता है भाई अर्ट ये अर्ट नीग्लत बाई मुझे ए आच मिल जाता है वहाल ओंस पास से अर्ट अर्ट भी थेल देगा। बाही करते है एक फोजी moore k expert क की पिक है है और उससे फोन करके पूझ रहे हैं, भाई सब चार लोग आ जाएंगे कि नहीं, मैं बुला हाँ सर पिलकुल आ जाएंगे, मैंने बुला सर चार लोग आ जाएंगे, लेकिन ये बता हिए, पतले सलीम है, क्या है भी हैं, बुले ने एकदम फाउजी आदमी भाई, एकदम सलीम हैं, हम लोग चार पतले-पतले हैं, बुला सर बच्चे, हाँ बच्चे भी हैं, सामान नहीं, बुला ठीक है सर, मेरी तो नई बैगनार है, आ जाएंगे भाई, लेलो बैटो, चार लोग के लिए ही गाड़ी बनी है, बाकि बच्चे का कौन गिनता है, बैठाओ बड़ी ग दिख लूँगा मैं मठ की तरफ से, तो जहां तक खाली ही जानने माला था, वहां तक तो इसे खाली ही इसको समझेंगे, तो 13 मिनट दिखा रहा था, लेकिन मैंने अचानक से वो 10 मिनट हो गया, और 3.4 किलोमेटर 8 मिनट हो गया है, रूट तो खाली है, बस सिंगल रूट ह यहां पर पास नहीं, ओवर्टेक नहीं कर सकते हैं, यह तो गाउ टाइप में है, तो ओवर्टेक नहीं हो सकता है, यहां पर ज्यादा, और ओवर्टेक ज्यादा करने का ट्राई भी नहीं करता है, यह सम रोडों पर गाउ खेड़ा है, कोई कभी भी क्रॉस करता है, कोई से से मार्वे नेवल का कंपाउंड मेंट है वहां से सिद्धी बनायक से सिद्धी बनायक मंदिर अभी भी जज ड्रॉप किया और आगे वाले सिगनल भी हूं तो ओला की बुकिंग थी ठीक टाक फेर था फेर में कोई कमी नहीं थी जो फेर था कुछ 370 सम्तिंग कुछ मिला है थल्टे किलोमेटर का 28-29 किलोमेटर था 372 रुपे मिले हैं एक घंटे आठ मिनट लग गए हैं मुझे और मैं निकलता हूं यहां से घर पे अगर रास्ते में कोई बुकिंग और मिल गया तो ठीक है ने तो सिद्धा घर पे निकलते हैं भाई अपु किले बहुत अच्छा अरनी हो गया आज लंबी लंबी बुकिंग थी अच्छी खासी बुकिंग मिली आज रुका नहीं बस डॉंपी वली में तो टोटल दो गंटे का रेच समझ लो जो की बहुत ही जरूरी था नीदार ही थी मुझे भाई थी जपकी सब की सी आ रहे थी इ आम दीनों खास दीनों कुछ भी को भाई ट्रेफिक लगा रहता है और एपर से भाई बी आई पी तो वावरी बी आई पी आने वाले थे मंदिर के आसपास गाड़ी भी नहीं कड़ी करने दे रहे पता हो वी आई पी यो की वज़ए से आम जनता परिसान साइड लगो ना जिद्धी आदमी हो या इससे पड़े हैं तो वा गया है अपन सब भाई बटेली बनते हैं भाई आज इसे रोट पे राम मंदिर में गाड़ी गुसा दिया था अटा नहीं रहा पप्लिक भाई बिल्ला होगे उसके उसके उपर उसके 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 उ अगात आज बेश्टन लाइन ने पुरा उसको डखाड डुकाल के पले ले गाड़ी पिछे दादा इरी करता है क्या बीच में भुसाएगा उसको विचार वो उसका घसीट घसाड के सब धक्का देके उसकी गाड़ी पीछे कर दिया और अच्छी गाड़ी दिता भी रहा इससे निकलेंगे डिर केंश से बुक्र की मिल जाती है आसपास का तो ले लेंगे hai तो इसे सिदा घर पे चलते हैं अब भुकीं क्या Logic आगई है almost काम भी हो गया, अगर काम नहीं हुआ होता, तो बुकिंग ले लिता, क्योंकि बुकिंग अभी मिलेगा अभी तो लंबी लंबी मिल जाएगी, हाइदा क्या है, लंबी दूरी पर जाना नहीं है अपने को, कितना सिगनल है यार, पुलिस की बंदोबस थे, भी आइपी आ रहे के लिए इतना ट्रैफिक, तो वट फिरिच्छी हनुमान जी मंदीर, यहां से लिया लेफ्ट, आगे वाले सरकल से लेना है, राइट, और पैसेंजर खड़े हैं रोड पर, पिक करते हैं, और लेकल चलते हैं घर, फाइनली आगे आ हुँमें मानखूर्द मैट्रो जहां से इनकलने वाला है, यहां पर रहने के लिए सोसाइटी भी बना रहे हैं पूरा यह देखो यह पूरा आपर अपड़ू पर दो जो मैट्रो जहीं से निकले गी, इस दिख नहीं से निकले गी, इसलिए मांखूर्द मैट्रों से सब बनाएंगे, डेप अगीरा और यहां पर उसमें काम करने वाले हैं यहां पर ऑफिसेज वगेरा रहने के लिए भी घर वगेरा सब बना रहे हैं तो यहां से मेट्रो इस्टार्ट होने वाला मानखुर्द वाला काम चाल हुए यह ओफिस भी बना दिया इन्होंने एमेमर्डिये का नहीं बनाए के सेंगे यहां पूरा यह डेवलप कर रही एरिये को जो यह जगा है भाई महराश्ट नेगर से सीधा अंदर आता है और मैं क इधर से आया मुझे नहीं पता इधर से राइट से कि रोड रोड तो हाई नहीं भाई लोग तो चलिए बात करते हैं बुकिंग सी तो जो बुकिंग थी आभी मुझे मिल गई है मांखुर्द की मिली थी 15 किलो मिटर का 213 रुपया मिला है तुमारे भाई का तुमारे भाई अब घर में पहुच जाओंगा 10 मिनद में और गाड़ी को पार्ग वगेरा करूंगा और चले जाओंगा तो अच्छी खासी अर्निंग आज कर लिया तुमारे भाई तो जो महरबानी थी एक बुकिंग मिला था मुझे फ्रेंड्स मध का जो मध की बुकिंग थी वहां बड़ी दिख रहा है ना वासी ब्रीज की तरफ का है ठीक है मैं लेव्ट ले रहा हूं साइज दरी से आया था मैं तो नो सो रुपे काम आया और अच्छी कासी इंकम उससे जनरेट हो गई मेरी और लगबग तीन हजार के आसपास का तो काम कर लिया है इस्क्रीन सॉट डा अच्छी काम नदा बिजनेस उठ रहा है थोड़ा सा इसा लग रहा है कि एक्जाम खतम हो गए मैंने आप लोगों को पहले ही बदाया था भाई एक्जाम जाने दो बिजनेस डाउन है जो उड़ जाएगा और इद खतम होने दो इद के बाद तो जो बिजनेस थोड़ा बह कराओ दिन बोट जाए ग़्याई बोकिंग बहुत है वहाला उनुक। दसमें आद भी था तु बोकिंग मेरा बज रहता निता ऑला बज़ा अब harus और बजस्यक्स रहे थैं कि ऑसा की कि निannya दो जाना मैं गर्यां घर नहीं जाना में को अरत दीट बैदा बिज्टाओ अभ तो जाहिल सी बात है वहां से आपको रिटन बुकिंग नहीं मिलेगी आप भी जानते हो लेकिन आपको पैसा अच्छा कासा मिल जाएगा आप बुकिंग लेके जाओ पांच-दस किलोमिटर आप यहां भीवंडी और कल्यान नाका कोन गाउ नाका तक आओ हो सके सुना ले गाउं से ही आपको बुकिंग मिल जाए